पेस्टिसाइट्स का लोगों की सेहत पे क्या असर होता है ये जानने के लिए हमारी टीम ने पंजाब को चुना क्यूंकि पंजाब का एरिया भारत का दो प्रतिशत मात्र है लेकिन यहाँ देश में इस्तिमाल होने वाले पेस्टिसाइट्स का हिस्सा देश का 15-18 प्रतिशत है आखिर इतनी भारी मात्रा में ये जहरीले पेस्टिसाइट्स क्यों छिड़के जा रहे हैं इसका जवाब दिया खुद एग्री कल्चरल प्रडाक्ट्स के विक्रेता सुरेंद्र महेश्वरी जी ने पोईजन है जी पोईजन बहुत तकड़ा पोईजन है अभी युनिवरस्टी ने लिखा है सबजियों के पर ना यूज करो हमने विस्टिं कार्ड के लिखा हुआ है यूज मत करो इससे कैंसर होता है लेकिन फिर भी वह अवेरनेस की कहलो कुछ भी कहलो तभी लोग डाल र यानि 40 ग्राम वाली 200 ग्रम पढ़ रही है तो इतनी ओवर्डोज पढ़ती है कंपनियों ने हमारी ऐसे दोड़ लगा रखिया है सुरंदर जी आपके 80 लिटर होगे आप 20 लिटर और बेच दो तो आपको मैक्रोवेब मिलने वाला है आप 1000 लिटर कर दो 200 लिटर और कर दो तो आपको रशिया का रशिया का टूर मिलने वाला है यह अपने पैर पे आपको लाड़ी मारने वाली बात है गेहूं तो हमारे बच्चे भोई खा रहे हैं ने वो जिस पर हमने वह सप्रे करवाया गुरप्रीत एक समात सेवक है अपने आसपास के गाउं में लोगों की ल यह जो सिनेरियो है यह पूरे पंजाब का है पंजाब के हजारों गाउं में यही हाल है लोगों की सेहत लगात्तार गिर रही है हालात इतने खराब है कि राजस्तान के बीकानेर जिले के एक चैरिटेबल कैंसर अस्पताल जाने के लिए पंजाब से एक ट्रेन चलती है भटरिंडा से बीकानेर जाने वाली स्ट्रेन को कैंसर ट्रेन कहा जाता है मेरी छाती मेरे जाती में गांडे हो गई फिर पूरे शरीर में गाठे ही गाठे हो गई ससुराल वालों ने मुझे मेरी मा के पास छोड़ दिया मेरी मा बहुत तकलीफ से मेरा इलाज करा रही है